केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में अपनी सरकार बनाने का लक्ष्य रखने वाली भाजपा ने प्रदेश कार्यकारिणी के बाद पार्टी गतिविधियों को तेजी आधार बढ़ाने की मुहिम तेज कर दी है। भाजपा अध्यक्ष रविन्द्र रैना शुक्रवार से जिला कठुआ का दो दिवसीय दौरा कर पार्टी नेताओं व कार्यकर्ताओं के साथ बैठकों में आगे की रणनीति तय करेंगे। वहीं संगठन महामंत्री अशोक कौल कश्मीर में पार्टी गतिविधियों को तेजी देने के लिए वीरवार से श्रीनगर में है। जिलों के दौरे कर पार्टी गतिविधियों को तेजी देने की रणनीति जम्मू में 25 अगस्त को हुई प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में बनी थी। अब इस पर कार्रवाई शुरू हो गई है।
साथ मिलकर जब हम सहयोग करेंगे तो इस भयंकर महामारी से निपटने में हमें कामयाबी मिलेगी। कश्मीर घाटी के अंदर पाकिस्तान परस्त आतंकवादी बौखलाहट में है। जिस तरीके से भारतीय सेना, जम्मू कश्मीर पुलिस, हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवानों ने ऑपरेशन ऑल आउट करके आतंकवादियों की कमर तोड़ी है, उससे पाकिस्तान को, आतंकवादियों को, अलगाववादियों के अंदर एक बौखलाहट है। आज कश्मीर की जनता ये जान चुकी है कि आतंकवादी इंसानियत के दुश्मन हैं, पाकिस्तान के दुश्मन हैं और पाकिस्तान इस्लाम का दुश्मन है, मुसलमानों का दुश्मन है और कश्मीरियों का सबसे बड़ा दुश्मन है तो पाकिस्तान है। आज पाकिस्तान के काले कारनामे सारी दुनिया के सामने हैं और पाकिस्तान के आतंकवादियों को अब जनता का समर्थन जम्मू कश्मीर के अंदर बिल्कुल नहीं है। जनता ने रिजेक्ट कर दी है पाकिस्तान की थ्योरी, आतंकवाद, अलगाववाद की थ्योरी को, और उसके चलते ये बौखलाहट के अंदर आकर उन लोगों को हमला और उन, उन लोगों को निशाना बना रहे हैं जो बीडीसी के चेयरमैन हैं, जो सरपंचीज पंचीज हैं या जो अन्य अन्य राजनीतिक दलों के लोग हैं, वो चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लोग हों, क्योंकि पाकिस्तान नहीं चाहता कि जम्मू कश्मीर के अंदर डेमोक्रेसी बढ़े, पाकिस्तान नहीं चाहता कि जम्मू कश्मीर के अंदर लोकतंत्र जमहूरियत की मजबूती हो, उससे घबरा कर इस किस्म का षड्यंत्र करता है। लेकिन भारतीय सेना के जवान, पुलिस के जवान, पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान पाकिस्तान की हर साजिश का मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। पाकिस्तान की किसी भी साजिश को कभी हम कामयाब नहीं होने देंगे।
सर, इनकी सुरक्षा के लिए क्या किया जाएगा सर?
जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल महोदय से हमने ये निवेदन किया है कि जम्मू कश्मीर के अंदर जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज के नेता हैं, जिनको थ्रेट परसेप्शन है, जिनको धमकियां मिल रही हैं, जिनकी जान को आतंकवादियों से, अलगाववादियों से खतरा है, उन्हें सुरक्षा दी जानी चाहिए। सभी बीडीसी के चेयरमैन और सरपंचीज पंचीज जो इस समय आतंकवादियों के निशाने पर हैं, जो देश का तिरंगा झंडा हमेशा बुलंद रखते हैं, भारत माता की जय जयकार करते हैं, उन सबको सुरक्षा दी जानी चाहिए, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से संबंध क्यों न रखते हों। और माननीय उपराज्यपाल महोदय ने एक बड़ी रिव्यू मीटिंग करके इस पर निर्णय भी लिया है और हमें विश्वास है कि जल्द सभी चुने हुए नुमाइंदों को जिनके ऊपर जिनकी जान को आतंकवादियों से खतरा है, उन्हें सुरक्षा मुहैया कराई जाएगी।
सर, गुलाम नबी आज़ाद का बयान एक सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि अगर कांग्रेस प्रेसिडेंट पद को लेकर अगर इलेक्शन होते हैं तो सही, अगर सिलेक्शन होती है तो कांग्रेस पचास साल और विपक्ष में रहेगी। क्या कहेंगे?
कांग्रेस अगले 200 सालों तक सत्ता में नहीं आ सकती, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के अंदर देशभक्त नहीं है, वहां गांधी नेहरू खानदान के भक्त हैं। कांग्रेस पार्टी में इंटरनल डेमोक्रेसी खत्म हो चुकी है। ये वही कांग्रेस है जहां सुभाष चंद्र बोस और सरदार पटेल जैसे महान नेताओं को अपमानित किया था। सुभाष चंद्र बोस एक जमाने में कांग्रेस के बड़े नेता थे, लेकिन नेहरू की चालों के चलते उनको अपमानित होना पड़ा था। और वही कुछ कुछ हाल गुलाम नबी आज़ाद जी का है। वो बचपन से लेके कांग्रेस की सेवा कर रहे हैं, कांग्रेस के बड़े नेता हैं। पूरी जिंदगी गुलाम नबी आज़ाद ने उन्होंने कांग्रेस में बिताई है। और आज अगर गुलाम नबी आज़ाद जी जैसा कांग्रेस का बड़ा नेता अगर कांग्रेस के अंदर घुटन महसूस कर रहा है, सफोकेशन महसूस कर रहा है, वो प्रताड़ित और अपमानित महसूस कर रहा है, तो इससे एक बात तय है कि कांग्रेस पार्टी के अंदर सिर्फ और सिर्फ नेहरू गांधी खानदान के भक्तों की सुनी जाती है। कांग्रेस में वही सरवाइव कर सकता है जो नेहरू गांधी खानदान की आरती उतारे। कांग्रेस के अंदर देशभक्त नहीं है, नेहरू गांधी खानदान के भक्त हैं। इंटरनल डेमोक्रेसी कांग्रेस में बिल्कुल नहीं है। गुलाम नबी आज़ाद जो कांग्रेस के बड़े नेता हैं, उन्होंने इस बात को जनता के सामने रखा है। और इसीलिए गुलाम नबी आज़ाद ने तो कहा 50 साल, लेकिन अगले 200 सालों तक ये कांग्रेस पार्टी कभी सत्ता में नहीं आ सकती।